Hello बच्चो, let's see the question. The question says, proof that square root 7 plus square root 11 is an irrational number. So, हमको ये proof करने कि square root 7 plus square root 11 ये हमारा के बर irrational number होगा. Firstly, I will tell you कि concept एने की concept आपकी help करेगा इस question को solve करने में. तो हमारे पास की concept एक हमको पता square root 7 और square root 11 दोनों के तर्मारा irrational number होते हैं. Both are irrational number. अब यहाँ पर करता हम लैट कर लगते हैं. हमने तोछ ए प्रूफ करने कि square root 7 plus square root 11 ये हमारा irrational number होगा. इस rational number तो हमार के क्या इंपलाई करना पर आजएगा. इस इंपलाई जएगा. और जएगा this implies that in both sides जएगा पर की square root 7 ये हमारे हो जएगा पर a scale by b scale. then हमारा के क्या जएगा कि plus 11 minus 2 multiplied by a by b इंटर जएगा पर square root 11. तो हमारा पर जएगा जएगा this implies that this implies that 7 minus a square divides by b square minus 11. यह हमारा किसके को लोगेगा माइनस 2A by B into square root 11K तो हमारा पर लोगेगा इस इंप्लाइजस दैड की 7 into B square माइनस A square माइनस 11 into B square इस इस इडिवाइड by B square यह हमारा से को लोगेगा माइनस 2 times of A by B into square root 11K तो हमारा पर लोगेगा इस इंप्लाइजस दैड की square root 11 जो है यह हमारा से को लोगेगा this is equal to अग्याज़ करेंगा आप B को multiply करेंगा 20 होगेगा B square तो हमारा पर लोगेगा 7 times of B square minus A square minus 11 times of B square and this is B पढ़ेंगे पर minus 2 times of A, B अब देखा हमने पर लेट कहा किया था कि square root 7 plus square root 11 यह हमारा equal है A by B की ता हम कोई चीज़ पता यहां से कि square root 7 plus square root 11 यह हमारा 0 equal तो नहीं होगा तो हमारों एडिया this implies that अपर A भी हमारा 0 equal नहीं होगा अब देखाण पर क्या देखा तो हमारा 0 equal नहीं है B हमारा 0 equal नहीं है तो minus 2 times of A into B भी हमारा 0 equal नहीं होगा और A और B हमारे क्या थे? integer थे A and B are integer तो हमारा पर यहां पर क्या आजेगा कि 7 times of B square minus A square minus 11 times of B square यह मारे होगा integer होगा is integer और minus 2 times of A B मेरे होगा integer होगा is integer तो हमारा पर क्या जएगा this implies that square root यह मारे पर 11 नहीं होगा क्या था? square root यहांना रिक लग है integer divided by integer पर मारे पर जो derma denominator में यह मारे 0 के एक वल तो नहीं है तो माजेगा क्याप square root 11 का हमारा rational number होगा is rational number but हम कोई चीज पता है क्या square root 11 का दमारा irrational number होता है is irrational number तो हमारे पर क्या आजेगा कि this implies that यह हमारा पर imply कर देगा अब यहां पर की जो चीज हमने आज्यूम की थी वह हमने गलत आज्यूम की थी कि our अज्यूम्शन जो हमने के था अज्यूम किया था अज्यूम की था अबर अज्यूम्शन इस रोव तुम्हार का जेगा, इस इंपलाइज देड की स्क्वेर रूट 7 प्लस स्क्वेर रूट 11 होगा हमारा रैशनल नंबर नहीं होगा, means हमारा रैशनल होगा, is इर्रैशनल नंबर और ये ही तो हम को प्रूफ करना था, हमने प्रूफ कर दिया, हमें, वी प्रूट 7 प्लस स्क्वेर रूट 11 होगा, इस इर्राशनल नंबर ये की चान्सप्ट, I hope you understood it well, all the best, thank you.